haryana कांग्रेस उम्मीदवारों की लिस्ट आते ही बेटिकट रहे नेताओं में विद्रोह। haryana कांग्रेस का एक बड़ा चेहरा भाजपा की ओर। लिस्ट में नाम कटने से कांग्रेस में गृह युद्ध शुरू। कांग्रेस के बागियों का रुख भाजपा की ओर। कांग्रेस का बड़ा सियासी परिवार बनेगा मोदी का परिवार। haryana कांग्रेस उम्मीदवारों की सूची आते ही कांग्रेस के भीतर गृह युद्ध जैसे हालात बन गए हैं। लिस्ट के इंतजार में चुप्पी साधे बैठे नेता और उनके कार्यकर्ताओं में अब हलचल शुरू हो गई है। टिकट पाने वालों से ज्यादा बेटिकट रहे दावेदारों का आक्रोश सातवें आसमान पर है। नतीजा यह कि लिस्ट में हुड्डा गुट के बाजी मारने के साथ खुड्डे लाइन लगे नेताओं से अब भीतर व बाहर चुनौतियाँ बढ़ने वाली हैं। इनमें सबसे बड़ी चुनौती उन नेताओं से है जो टिकट न मिलने पर बगावत पर उतरना शुरू हो गए हैं। इनमें haryana की सियासत का एक ऐसा बड़ा कुनबा है जो मोदी का परिवार होने जा रहा है। इसके लिए इस सियासी परिवार में चहेतों और समर्थकों के साथ बैठकों का दौर शुरू हो गया है और ये बैठकें अगले दो दिन तक चलने वाली हैं। haryana की इस बड़ी सियासी शख्सियत ने अपने तमाम पूर्व सांसद व विधायकों के अलावा कांग्रेस के बड़े पदाधिकारी रहे समर्थकों के साथ भारतीय जनता पार्टी में शामिल होने का फैसला ले लिया है। शनिवार को समर्थकों की महाबैठक के बाद दिल्ली कूच किए जाने की पुष्ट जानकारी है। भाजपा और कांग्रेस के सूत्रों से मिली जानकारी अनुसार कांग्रेस के इस बड़े चेहरे के भाजपा में शामिल होने के चंद घंटे ही बाकी हैं। अगर ऐसा हुआ तो bhupendra hooda की मुश्किलों में सूची से आई बहार पर ओले पड़ सकते हैं। बताया जा रहा है कि इस बड़े सियासी चेहरे की भाजपा में ताजपोशी के लिए दिल्ली में कार्यक्रम होने जा रहा है। इस कार्यक्रम में केंद्र के भाजपा नेताओं की मौजूदगी में पूर्व के सांसद, विधायक, मंत्री रहे नेताओं के साथ पार्टी सदस्यता ग्रहण की जाएगी। अब आप सोच रहे होंगे कि ऐसा कौन सा चेहरा है, तो बता दें कि इस चेहरे की पहले भी भारतीय जनता पार्टी में शामिल होने की अटकलें थी, परंतु टिकट की प्रबल दावेदारी होते हुए टिकट न मिलने से अब इनका कांग्रेस छोड़ने का फैसला सामने आ रहा है। सूत्रों के अनुसार कांग्रेस का यह बड़ा चेहरा भाजपा केंद्रीय नेताओं व haryana के वरिष्ठ भाजपा नेताओं की मौजूदगी में सदस्यता ग्रहण करेंगे।
इसके बाद इनके संसदीय क्षेत्र में एक बड़ी रैली का आयोजन किया जाएगा। इस रैली में भाजपा के शीर्ष नेतृत्व की मौजूदगी में बड़ी घोषणा किए जाने की जानकारी भी आ रही है। दरअसल कांग्रेस की सूची आते ही सुबह सवेरे से कांग्रेस के भीतर टिकट से महरूम रहे कार्यकर्ताओं में विद्रोह शुरू हो गया। ये कार्यकर्ता अपने अपने आकाओं से राजनीतिक रास्ता पूछने लगे। कांग्रेस के बेटिकट रहे दावेदार भी पशोपेश में हैं। वे खुद को संभालने के साथ साथ अपने समर्थकों को भी ढांढस बंधा रहे हैं। इसके बावजूद कांग्रेस के भीतर मचे कोहराम में टिकट पाने वाले और टिकट से वंचित रहे दावेदारों के बीच भी बड़ी खाई खुदना शुरू हो गई है। कांग्रेस के कट्टर समर्थकों का मानना है कि पार्टी के भीतर विद्रोह की आग अभी दो तीन दिन और भड़की रहेगी। इसके बाद सब चुनाव पर केंद्रित हो जाएँगे। परंतु जिन दावेदारों को टिकट नहीं मिली, उनमें सबसे ज़्यादा राजनीतिक चोट राजनीति के माहिर कहे जाने वाले बीरेंद्र सिंह और प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे बंसीलाल के परिवार से Kiran choudhary को लगी है। हाल ही में भारतीय जनता पार्टी छोड़कर फिर से कांग्रेस में आए बीरेंद्र सिंह और उनके बेटे बृजेंद्र सिंह की टिकट कटने से भाजपा खेमे में भी गजब की बहार है। हालाँकि भाजपा के भीतर hisar सीट पर बृजेंद्र सिंह को टिकट मिलने की उम्मीद जताई जा रही थी, परंतु कांग्रेस ने बीरेंद्र सिंह को टिकट न देकर अब विधानसभा चुनाव के लिए आश्वासन दिया है। यह हालात Kiran choudhary के भी हैं। आक्रोश इस कदर की भाजपा की निगाहें बगावत कर रहे कांग्रेसियों पर इनायत हुए जा रही हैं। अब देखना यह कि सूची में अपने चहेतों को उम्मीदवार बनाने में कामयाब रहे bhupendra hooda उन्हीं सीटों पर आक्रोशित दावेदारों से कैसे निपटते हैं। कांग्रेस के भीतर ही ज़्यादा बड़ी गुटबंदी में एक दूसरे को हराने और जिताने की मशक्कत में असल लड़ाई तो भाजपा उम्मीदवार से निपटने की है। फिलहाल बीरेंद्र सिंह टिकट न मिलने पर चुप्पी साधे हैं। टिकट न मिलने पर अपने समर्थकों के साथ बैठक कर रहे हैं। टिकट पाने वाले उम्मीदवार समर्थकों से घिरे हैं। कांग्रेस का एक बड़ा चेहरा पार्टी छोड़कर haryana की सभी कांग्रेस उम्मीदवारों के विरोध में उतरने की तैयारी में है। haryana की भाजपा कांग्रेस के अंतरकलह पर अपना फायदा तलाश रही है। इसके बावजूद अगले दिनों में चुनाव का समीकरण कैसे बदलता है, भाजपा के लिए भी चुनावी आबो हवा चुनौतियाँ भरी हो सकती हैं और मतदाताओं के मिजाज क्या कहते हैं, इस पर आपकी राय व प्रतिक्रिया का इंतजार है।
आपको हमारी ये report कैसी लगी? पसंद आए तो लाइक करें। Page at noon channel subscribe नहीं किया है तो ज़रूर करें। शुक्रिया।